Hello everyone, my name is Aditi Chaudhary. Welcome to my channel. अक्सर हमें अपनी डेली लाइफ में ऐसे Sentences बोलने की ज़रूरत पड़ती है जैसे वो काम ढूंढ रहा है, मैं फाइल ढूंढ रहा हूँ, वो तुम्हें ढूंढ रही थी, हमने तुम्हें हर जगह ढूंढा। ऐसे हिंदी के Sentences जिनमें हम किसी चीज़ को या इंसान को ढूंढने के बारे में बात करते हैं, इनको english में बोलने के लिए हम लुक फॉर समथिंग और समवन का यूज़ करते हैं, जिसका मतलब होता है किसी चीज़ को या इंसान को ढूंढना। इसको लेकर Sentences बनाने का रूल देखते हैं। इसके रूल में सबसे पहले सब्जेक्ट आता है, सब्जेक्ट के बाद सब्जेक्ट और टेंस के अकॉर्डिंग हेल्पिंग वर्ब आती है, इसके बाद लुक फॉर आता है और लास्ट में ऑब्जेक्ट आता है। इसमें जो ये लुक है ये as a main verb use होता है, जो कि सब्जेक्ट और टेंस के अकॉर्डिंग चेंज भी हो सकता है, जैसे कि लुक्स, लुक्ड, लुकिंग। आप यहाँ पर लुक फॉर की जगह सर्च का भी यूज़ कर सकते हो, इसका भी मतलब ढूंढना ही है, लेकिन सर्च का सीरियस मैटर्स के लिए या फॉर्मल लैंग्वेज में ज़्यादा यूज़ होता है, जबकि लुक फॉर का हम फॉर्मल, इनफॉर्मल यानी कि कैजुअल और सीरियस दोनों मैटर्स में यूज़ कर सकते हैं। चलिए अब कुछ एग्जाम्पल्स देखते हैं जिससे आपको इसका मतलब पूरी तरह से समझ में आ जाए। वो काम ढूंढ रहा है, he is looking for work, या फिर ही इज़ सर्चिंग वर्क। मैं अपनी फाइल ढूंढ रहा हूँ, I am looking for my file, I am looking for my file. मैं खाने के लिए कुछ ढूंढ रही हूँ, I am looking for something to eat, I am looking for something to eat. वो तुम्हें ढूंढ रही थी, she was looking for you, she was looking for you. हम उसका घर ढूंढ रहे थे, we were looking for his house, we were looking for his house. हमने तुम्हें हर जगह ढूंढा, we looked for you everywhere, we looked for you everywhere. तुम क्या ढूंढ रहे हो, what are you looking for, what are you looking for. मैं बाद में वो बुक ढूंढूंगा, I will look for that book later, I will look for that book later. क्या वो नौकरी ढूंढ रही थी, was she looking for a job, was she looking for a job. क्या पुलिस चोर को ढूंढ रही है, is the police looking for the thief, is the police looking for the thief. अब एक सेंटेंस आपके लिए, मैं अपने फ़ोन का चार्जर ढूंढ रहा हूँ। इसको हम english में कैसे बोलेंगे ये आप मुझे कमेंट्स में बताइए। आज की वीडियो में इतना ही। अगर आपने इससे कुछ सीखा है तो प्लीज़ इसे लाइक कीजिए, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए and make sure you press the bell icon right next to the subscribe button so that you get notified whenever I post new videos. अब हम मिलेंगे नई वीडियो में एक नए लेसन के साथ। तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।